दोस्तों, स्वागत है आपका Khabro Ka Gyan यूट्यूब चैनल पर। चलिए एक नई जानकारी के साथ वीडियो शुरू कर लेते हैं। दुनिया के 10 सबसे भाग्यशाली इंसान कौन से हैं, आइए जानते हैं इस वीडियो में। शायद हाथों में भाग्य वाली एक रेखा होती है जिससे लोगों का भाग्य डिसाइड होता है। मेरे हिसाब से वो व्यक्ति अपने आप को बहुत भाग्यशाली मानता होगा जो मौत के मुंह से बच के आ गया होगा। वो कहावत है ना, जाको रख के साइयाँ मार सके ना कोई, ये बात वहीं लागू होती है। कई बार कुछ लोगों के साथ ऐसी परिस्थिति बन जाती है कि जहाँ से बाहर निकलना उनके लिए असंभव सा हो जाता है, लेकिन फिर भी अपनी किस्मत के चलते वो अपनी ख़राब परिस्थितियों से बाहर निकल ही जाते हैं। आज हम आपको कुछ ऐसे ही लोगों के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें दुनिया का सबसे भाग्यशाली इंसान कहना गलत नहीं होगा। नंबर एक, लेना। अपनी शादी की हर चीज़ों को हर कोई संभाल के रखना चाहता है। अब ऐसे में किसी का कुछ खो जाए तो कैसा लगेगा? ऐसा ही कुछ इनके साथ हुआ। शादी की अंगूठी कहीं खो गई थी। आपको जानकर बहुत आश्चर्य होगा कि 16 साल बाद एक बार वो गार्डन में सब्जियां उगा रही थी और इसी दौरान उन्हें अपनी खोई हुई अंगूठी मिल गई, जिसके बाद लीना की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। नंबर दो, मार्टिन। इन साहब ने फ़्लाइट की दो टिकट्स कराई थी, लेकिन लास्ट मोमेंट में टिकट कैंसिल करा दिए। बाद में पता चला कि उनमें से एक प्लेन इंडियन ओशियन में कहीं खो गया और दूसरा प्लेन क्रैश हो गया। नंबर तीन, स्टीव फ्लैग। एक घटना में स्टीव फ्लैग की मां इनसे बिछड़ गई थी। स्टीव लगातार कई सालों तक अपनी मां की तलाश करते रहे, उन्हें सफलता नहीं मिली। एक बार वो जिस चैन स्टोर में काम करते थे वहाँ के बॉस को स्टीव ने अपनी बात बताई और अपनी माँ का नाम बताया। आश्चर्य की बात तो तब हुई जब बॉस ने उनकी माँ का नाम सुनकर कहा कि ये महिला तो उन्हीं के दूसरे चैन स्टोर में काम करती है, और इस तरह स्टीव को अपनी माँ मिल गई जिसका उन्हें यकीन ही नहीं था। नंबर चार, तसुटोमो। ये दो बार न्यूक्लियर अटैक से बच निकले। पहली बार जहां विस्फोट हुआ वहां से बस तीन किलोमीटर की दूरी पर थे। नंबर पाँच, जुलियाने। 1971 की बात है, जुलियाने प्लेन से सफ़र कर रही थी। अचानक उनका प्लेन क्रैश हो गया। उस समय जुलियाने मात्र सत्रह साल की थी। कई दिनों तक जंगल में रहने के बाद उन्हें लोगों ने बचाया। इकलौती जुलियाने थी जो क्रैश में बच निकली। नंबर छः, जॉन गिंथर। लॉटरी के मामले में इनसे लकी शायद ही कोई हो। अब तक दो करोड़ से ऊपर की रकम केवल लॉटरी के दम पर इकट्ठा की है।
नंबर सात, हैरिसन। हैरिसन जहाज़ में कुक के काम पर थे। एक बार उनकी जहाज़ डूबने लगी। सौभाग्य से वो जहाज़ के इंजन तक जाने में कामयाब रहे। बाद में उन्हें यहाँ एयरबैग मिल गया, जिसके सहारे ये बाहर निकल गए। उस जहाज़ में इकलौते हैरिसन ही बचे थे। नंबर आठ, रेशमा बेगम। रेशमा बेगम नाम की यह महिला एक फैक्ट्री में काम करती थी और एक बार इस फैक्ट्री की इमारत में धमाका हो गया। ये इमारत पूरी ढह गई, लेकिन रेशमा की किस्मत इतनी बुलंद थी कि ये मलबे में करीब सत्रह दिनों तक फंसी रही और वहाँ इन्हें खाने की कुछ वस्तुएं भी मिल गई, जिससे ये इतने दिनों तक जिंदा बच सकी। बाद में इन्हें रेस्क्यू में सुरक्षित बाहर निकाला गया। नंबर नौ, वर्जीनिया। वर्जीनिया को अक्सर लॉटरी टिकट खरीदने का शौक था। वर्जीनिया हमेशा एक ही नंबर की लॉटरी टिकट खरीदती थी और वो नंबर इनकी माता-पिता की शादी से जुड़े हुए नंबर थे। एक बार वर्जीनिया ने इस खास नंबर की दो लॉटरी खरीदी और इन दोनों लॉटरियों में इन्होंने 10-10 लाख की राशि जीती और इस तरह इनका वो लॉटरी नंबर इनके लिए भाग्यशाली साबित हुआ। नंबर दस, फ्रेंसेलक। इनका केस सबसे ज़्यादा आश्चर्य वाला है। ये एक ट्रेन में सफ़र कर रहे थे। इनकी ट्रेन एक झील में गिर पड़ी। बचना मुश्किल था, लेकिन बच निकले। यही नहीं, एक बार इनका प्लेन भी क्रैश हो गया था, लेकिन इन्होंने कूद कर अपनी जान बचा ली। तो ये थे दुनिया के सबसे लक्की लोग। शायद इनसे ज़्यादा ही कोई लक्की हो। दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक Khabro Ka Gyan यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए। धन्यवाद।